नमस्कार, आप देख रहे हैं Yugcharan और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। एक नजर डाल लेते हैं कि बॉलीवुड में क्या चल रहा है। क्रिकेटर विराट कोहली और बॉलीवुड अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने फैंस को खुशखबरी दी है।
अनुष्का शर्मा और विराट कोहली दूसरी बार पेरेंट्स बन गए हैं। अभिनेत्री ने एक बेटे को जन्म दिया है। इस बात की जानकारी खुद अनुष्का ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट इंस्टाग्राम पर पोस्ट करके दी है। अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने बताया कि उन्होंने 15 फरवरी को अपने दूसरे बच्चे का वेलकम किया है। यहाँ तक कि पोस्ट में अनुष्का ने बेटे का नाम भी बता दिया है। ये खुशखबरी मिलने के बाद दोनों को सेलिब्रिटीज और फैंस की तरफ से ढेरों बधाइयाँ मिल रही हैं। अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने पोस्ट में लिखा, भरपूर खुशी और प्यार से भरे दिल के साथ हम सभी को ये बताते हुए खुशी हो रही है कि 15 फरवरी को हमने अपने बच्चे अकाय और वामिका के छोटे भाई का इस दुनिया में वेलकम किया।
jehalikhan तीन साल के हो गए हैं और उनकी क्यूटनेस सोशल मीडिया पर अक्सर देखने को मिल जाती है।
पेप्स अक्सर जे की प्यार भरी शरारतें कैमरे में कैद कर लेते हैं। बॉलीवुड एक्टर सैफ अली खान और एक्ट्रेस करीना कपूर के दूसरे बेटे जेह अली खान 21 फरवरी यानी आज अपना तीसरा बर्थडे मना रहे हैं। बर्थडे के इस मौके पर जेह पर पूरा परिवार प्यार लुटा रहा है। वैसे भी जेह पटौदी फैमिली में सबसे छोटे हैं तो सबके दुलारे भी होंगे। जेह की मौसी और करीना कपूर की बड़ी बहन करिश्मा कपूर ने जेह के साथ एक खूबसूरत बॉन्डिंग शेयर की है। उन्होंने जेह के साथ एक तस्वीर शेयर की है जिसके कैप्शन में लिखा है, चलो आज बाबा का बर्थडे है, लव यू।
बॉलीवुड एक्ट्रेस विद्या बालन ने मुंबई पुलिस में अज्ञात शख्स के खिलाफ उनके नाम का फर्जी इंस्टाग्राम अकाउंट बनाकर लोगों से पैसे मांगने के आरोप में एफआईआर दर्ज कराई है।
रिपोर्ट्स की माने तो अज्ञात शख्स ने विद्या बालन की हूबहू इंस्टाग्राम आईडी बनाई और जीमेल अकाउंट भी बनाया। शख्स एक्ट्रेस के अकाउंट का इस्तेमाल कर बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़े लोगों से संपर्क करने लगा। रिपोर्ट्स में ये भी बताया गया कि वो लोगों को नौकरी का आश्वासन देकर उनसे पैसे मांग रहा था। जब इस बात की जानकारी विद्या बालन को मिली तो उन्होंने इस बात की शिकायत मुंबई पुलिस से की। एक्ट्रेस की शिकायत पर मुंबई पुलिस की खार पुलिस स्टेशन ने अज्ञात शख्स के खिलाफ आईटी की धारा छियासठ सी के तहत एफआईआर दर्ज की और जांच शुरू कर दी।
मंगलवार देर रात मुंबई में dadasahebphalke इंटरनेशनल अवार्ड्स का आयोजन किया गया।
इस साल शाहरुख खान को फिल्म जवान के लिए बेस्ट एक्टर के अवार्ड से नवाजा गया। उनकी फिल्म जवान को बेस्ट फिल्म का भी अवार्ड मिला। वहीं रानी मुखर्जी को film Mrs Chatterjee versus Norway के लिए बेस्ट एक्ट्रेस के अवार्ड से सम्मानित किया गया। बॉबी देओल ने फिल्म एनिमल के लिए best actor in negative role और संदीप रेड्डी वांगा ने बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड अपने नाम किया। इसके अलावा फिल्म सैम बहादुर में अपने दमदार अभिनय के लिए विकी कौशल ने बेस्ट एक्टर अवार्ड जीता। मुंबई के ताज लैंड्स एंड में हुए इस इवेंट में शाहरुख खान, बॉबी देओल, नयनतारा, करीना कपूर खान, सुनील ग्रोवर, आदित्य रॉय कपूर, अनिल कपूर, शाहिद कपूर, विक्रांत मैसी, एटली, रानी मुखर्जी समेत अन्य कई सेलिब्रिटीज शामिल हुए।
बॉलीवुड से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ Yugcharan पर। तब तक के लिए नमस्कार।